Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, दिसंबर का महीना चल रहा है और अभी आप देख सकते हैं कि मेरी garden में ये पिंक कलर की बहुत ही खूबसूरत फ्लावर खिल रही है। आप देख सकते हैं, आज मैं इसी प्लांट के बारे में कुछ बातें शेयर करूँगी। और दोस्तों, ये प्लांट जो आप देख रहे हैं वो इसकी कंडीशन थोड़ी ख़राब हो चुकी है क्योंकि इस प्लांट को सही से केयर नहीं मिल रही थी, इस प्लांट की देखरेख अच्छी तरह से नहीं हो रही थी। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि इस प्लांट का पूरा रूट बॉन्डिंग हो चुका है, पूरी तरह से ये जो पॉट है ये छोटा पड़ चुका है। तो आज मैं इस प्लांट को भी रिपोर्टिंग करूँगी। और दोस्तों, इस प्लांट का नाम है chinese fringe और इसी प्लांट के बारे में आज की जो मेरी वीडियो की टॉपिक है वो होगी। इस प्लांट को दोस्तों Loropetalum भी बोलते हैं और ये बहुत ही पिंक कलर की खूबसूरत फ्लावर देने वाली प्लांट है। ये जो Loropetalum का प्लांट है दोस्तों, ये दो कलर्स में आती है। एक ये जो पिंक कलर वाली फ्लावर्स है और दूसरी जो वाइट कलर वाली फ्लावर देती है। बहुत ही खूबसूरत ये दोनों प्लांट्स ही लगती है दोस्तों। और सबसे इस प्लांट की एक और ख़ासियत है कि इनका जो लीव्स है दोस्तों, अगर फ्लावर नहीं भी होती है इस प्लांट में तो इस प्लांट की लीव्स इतनी खूबसूरत है कि इस प्लांट का जो लीव्स है वही इस प्लांट की खूबसूरती बढ़ाता है दोस्तों। इसकी लीव्स की जो कलर है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है, यूनिक इसकी जो कलर है वो थोड़े से मैरून कलर के है, ओवल साइज़ में थोड़े से ओवल है और ये थोड़े से वाइन कलर की भी होती है और ये यूनिक कलर है दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करेंगे इसका जो ब्लूमिंग टाइम है दोस्तों, आइडियली इसका जो ब्लूमिंग टाइम है वो स्प्रिंग का टाइम है और समर का ये प्लांट है, flowering plant है। यूँ तो ये perennial plant है लेकिन इनमें ब्लूम्स हमें समर और स्प्रिंग में ज़्यादा देखने को मिलती है। बट कुछ कुछ वेदर कंडीशंस में ये विंटर में भी, जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे यहाँ अभी दिसंबर का महीना चल रहा है, फिर भी इस प्लांट में बहुत सारी ब्लूम्स आई हुई है और बहुत सारी ब्लूम्स और भी आनी बाकी है इस प्लांट में। तो ये perennial plant है और हमारे यहाँ के मौसम के हिसाब से, नॉर्थ ईस्ट कोकराझार के हिसाब से यहाँ पे अभी दिसंबर में भी इस प्लांट की फ्लावरिंग हो रही है। तो मैं आ, ज, मैं सोच रही हूँ कि इस प्लांट की जो फ्लावरिंग है वो शायद से साल में दो बार होती होगी, एक समर में और एक विंटर में, जो अभी भी खिल रही है। और अगर इसकी हम सॉइल कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसकी इस ये जो प्लांट है दोस्तों, ये बहुत ही hardyplant है, बहुत ही इजीली ग्रो होने वाली hardyplant है तो इस प्लांट को ज़्यादा फर्टिलाइज़र या फिर बहुत सारे ऐसे खाद की ज़रूरत भी नहीं है। इस प्लांट को आप नॉर्मल से जो सॉइल कंपोजिशन होती है, जैसे एक हिस्सा खाद का, एक हिस्सा रिवर सैंड का और एक हिस्सा मिट्टी का ऐसे वाली कंपोजिशन में इस प्लांट को लगा सकते हैं। इस प्लांट को ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, बस अगर हम महीने में एक बार या 20-25 दिन में अगर एक बार हम ऑर्गेनिक कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे दे तो भी ये प्लांट अच्छी तरह ग्रो करेगी। यूँ तो ये प्लांट दोस्तों बुश की तरह ग्रो करती है, ये ज़मीनों में भी ये इस प्लांट को हम ग्रो करते हैं और पॉट में भी हम ग्रो कर सकते हैं। और अगर हम ज़मीन में ग्रो करते हैं तो ये थोड़े से बड़े बुश टाइप में ये ग्रो हो जाती है, बट पॉट में अगर हम ग्रो करेंगे तो इस प्लांट को प्रूनिंग करते रहना है और इस प्लांट को रिपोर्टिंग करते रहना है। जैसे कि दोस्तों ये मेरे एक साल पुराना प्लांट है, ये एक डेढ़ साल का ये मेरा प्लांट है और ये प्लांट को मैं आ, आ, किसी कोने में रख के मैं भूल गई थी और मैं काफ़ी आजकल बहुत बिज़ी स्केड्यूल भी चल रहा है मेरा, तो मैं थोड़ी बिज़ी रहती हूँ तो इस प्लांट की देखरेख अच्छे से नहीं हो रही थी। आ, फिर भी इस प्लांट में ब्लूम्स आई हुई है और आज मैं जो कि इस प्लांट का पूरा रूट बाउंडिंग हो चुका है, इस प्लांट को मैं आज रिपोर्टिंग बड़े से गमले में करूँगी। दोस्तों यूँ तो ये विंटर का सीजन सीज़न जो है वो इसका डोरमेंसी का पीरियड है और डोरमेंसी के पीरियड में हम ज़्यादातर रिपोर्टिंग तो नहीं करते हैं और रिपोर्टिंग करना नहीं चाहिए आ, किसी भी प्लांट को उसकी डोरमेंसी पीरियड में, बट ये प्लांट विंटर में भी फ्लावर दे रही है मुझे। फ्लावरिंग देने के टाइम में भी रिपोर्टिंग नहीं करना चाहिए दोस्तों plants को, बट ये फ्लावरिंग दे रही है, हैवी फ्लावरिंग हो रही है, आ, फिर भी इनका जो स्पेस है वो छोटा पड़ गया, तो मैं आज इनकी रिपोर्टिंग करूँगी और रिपोर्टिंग में इनके रूट्स को डिस्टर्ब किए, इनके रूट्स को मैं डिस्टर्ब नहीं करूँगी, सिर्फ रिपोर्टिंग कर दूँगी, रूट्स को ट्रिमिंग भी नहीं करूँगी, कुछ नहीं करूँगी, बस इसका जो पॉट का साइज़ है वो बड़ा रखूँगी और ट्रांसप्लांट कर दूँगी, रिपोर्ट कर दूँगी। तो ये मेरे पास ये बड़ी सी पॉट पड़ी हुई थी जो जिसमें मैंने अलग plants लगाए थे, वो निकाल के मैंने और दूसरे पॉट में लगा दी। तो ये वाली पॉट खाली हो गई थी पुरानी वाली। तो ये काफ़ी बड़ा पॉट है, ये 14 इंच का पॉट है। तो इस पॉट में इस प्लांट को अभी मैं रिपोर्टिंग करूँगी, काफ़ी बड़ा है ये। तो देखते रहिए दोस्तों। हम सनलाइट की बात करें तो इस प्लांट को फुल सनलाइट पसंद है। जैसे कि ये समर का प्लांट है तो इस प्लांट को हमें धूप में रखना है। पाँच से छः घंटे की जो जो धूप है वो ये प्लांट बर्दाश्त कर लेती है। बट जब हम पॉट में लगाते हैं, ज़मीन में तो ये चलो ये फाइव सिक्स आवर्स की धूप बर्दाश्त कर लेगा, बट अगर हम पॉट में लगाते हैं तो इस प्लांट को हमें सिर्फ चार या तीन घंटे की जो धूप है वो देनी है। बाकी हमें इसे पार्शियल लाइट में रखना है। गर्मी की जो तेज़ धूप है वो उस, इस प्लांट को ज़्यादा पड़ने नहीं देना चाहिए, खास करके अगर हम पॉट में लगाते हैं तो। तो ये इस प्लांट को धूप में ही रखिए, बट ज़्यादा तेज़ धूप में भी मत रखिए। पार्शियल जो सनलाइट है या छन के जिस रोशनी जिसमें आई वैसी वाली जगह पे आप इस प्लांट को प्लेस करें। दोस्तों अगर प्रोपगेशन की बात करते हैं तो प्रोपगेशन बहुत ही इजी है इस प्लांट का। स्टेम कटिंग से इजीली या ब्रांच कटिंग से इजीली ये प्लांट प्रोपगेट हो जाती है। किसी भी हेल्दी स्टेम को आप छः सेंटीमीटर से लेके आठ सेंटीमीटर तक की लंबाई में काट ले और उसे सिंपली आप सॉइल में पुट कर ले, लगा ले और इसे थोड़े से दो तीन दिन शेडी एरिया में रख दे तो ये प्लांट की जो रूट्स है वो डेवलप हो जाएंगी। दोस्तों अगर माइट्स अटैक या इंसेक्ट अटैक की अगर हम इस प्लांट को बात करते हैं तो इस प्लांट में उतनी मैंने कुछ भी इस तरह की इन्फेस्टेशन या इंसेक्ट अटैक्स, माइट्स अटैक्स देखी नहीं है। इस प्लांट में उतनी होती नहीं है। ये hardyplant है, ये हार्ड टू डाई प्लांट है, इसमें उतनी अटैक्स नहीं होती इंसेक्ट्स की। बट कभी अगर इंसेक्ट अटैक ऐसे लग जाए इस प्लांट में तो सिंपली जो ऑर्गेनिक नीम ऑयल है वो उसका स्प्रे करना चाहिए हमें। उससे जितनी भी माइट्स अटैक, इंसेक्ट अटैक या मिलीबग्स के अटैक है वो चली जाएंगी। तो दोस्तों इस प्लांट को देखिए मैंने लगा लिया है। बातें करते करते इस प्लांट की जो रिपोर्टिंग है वो हो चुकी है कंप्लीट। और देखिए ये प्लांट कुछ इस तरह से लग रही है। अभी इनके जो स्टेम्स है उनमें लीव्स झरे हुए हमें दिखाई दे रहे हैं, बट अभी जब मैंने इसकी रिपोर्टिंग कर दी है तो कुछ दिनों में ये इनकी जो लीव्स है वो फिर से ग्रो हो जाएंगी, अच्छी हो जाएंगी और ये खूबसूरत लगेंगी प्लांट। दोस्तों अगर वाटरिंग की हम बात करते हैं तो ये प्लांट समर का प्लांट है और ये hardyplant है, तो ये ड्रॉट रेजिस्टेंट प्लांट है, ये ड्रॉट बर्दाश्त कर लेता है दोस्तों। बट इतना भी आप इस प्लांट को बिना पानी के ना रखें, बट अगर एक दो दिन भी आप बिना पानी के इस प्लांट को रखेंगे तो ये प्लांट बहुत ही हार्डी है, चल जाएंगी। बट इस प्लांट को ओवर वाटरिंग ना करें और इस प्लांट में आप देख देख के पानी दे, जैसे कि इनकी जो वन इंच की टॉप लेयर सूख जाए तब इस प्लांट को आप पानी दे।
दोस्तों देखिए इनकी ये जो फ्लावर्स है कितनी खूबसूरत है, रिबन जैसी ये पिंक कलर की, मुझे तो ये रिबन जैसी लग रही है पिंक कलर की, बहुत प्यारी लगती है ये plants. और इनके जो लीव्स है ये भी आप चेक करें, ये लीव्स भी बहुत ही कलर इनकी खूबसूरत है। तो इस प्लांट को आप अपने garden में ज़रूर लगाएं दोस्तों। ये perennial plant है, अगर इसे आप एक बार लगा देंगे तो ये आपके साथ सालों साल चलेगा। और ये नर्सरी में भी ये अवेलेबल है, नर्सरी में किसी भी नर्सरी में आप जाए तो ये प्लांट अवेलेबल मिल जाती है। तो दोस्तों आई होप कि आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगे तो please like share and subscribe my channel. और मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं आप लोगों से मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and keep gardening. Thank you.